एक प्रेस वारता के दुरान डेरा मुखी गुर्मीत रान प्रही मामले पर हर्याना सरकार को जम कर आड़े हातों लिया है उन्होंने कहा कि हर्याना सरकार ने डेरा मुखी के खलाव शिकायते मिलने के बाद भी कारवई नहीं की उन्होंने कहा कि अब S.G.P.C. उन सिक्खों तक पहुँच करेगी जो डेरा मुखी थे और अब वापिस आना चाते हैं देरा डेरा सर्शार उधे खलाव समाज दे हर वर्ग बना बहुत अबाद्या और जानिया जो कुछ देरे अंदर पुकरम अंदर है और पीरत लड़कियां दे परवारा नार तूक बेज़ारे वर्ग किता है यह सारिया करना बारे समाज दे अंदर हुदे खलाव पड़ी कुड़तन जी हो पहला हुँच चैज़ाई से के हरेमसरकार बख्तरेंदे उदे खलाव कारवई कर दी ताँजो इड़े बड़े दुखान तो उंटले जा साथा थी लेकर ने वसरा बख्दा गया और तो सारे देश रुए जो जुडिशरी ने रोगदा गिता और जो मीडिया ने रोगदा किता उना जाता नमाति होना चाहिता इनने बड़े प्रेशर दे भावजुए थी इनने बड़े एकार्थे होंदा है जो जुडिशरी ने पक्ता स्ट्रेंग लेया हाई कोट्रे मी और सीवेड दे चाहितने होना ने चाहिता उन्हे परवार नुबादा किते तमकेंचते आगी हैं लेकर जितना निरपाय होके निरर होके तेरी ने अदार्थ ने अपना रोल दा किता और पीड़ तंभी इंसाफ किता और देश दे लोकान भी एशास किराता कि अधार्थ ताय जुडिशरी है वो कि फैसरी न करते हैं सोचे पाइस चाहिनों यह अपीर कर दे हैं हवाई मार दे हैं और जिस्ते हम गुरु साहब ने परवाया है नान के कच्च्ण शु तोर तूंड सजन संत पक्कें और जीन दे बिच्छन ओंगें जाई शुट फिर इस सच्चे ने उदे मगर लगन दी लोड़ और कच्च्चा समने हो गया उना नो छटके मुड़के घुरु साहब ना चाहिए बाणी और बाणी दे आपने बनना चाहिए ता जो यह समाज है इना कुरितियां तो बचके एक नमूनी दे समाज बन सकाए अमरसर से जागरती लहर के लिए हरजीत गरेवाल के साथ अमन माहल की रिपोर्ट